मेरा नाम है Nira, मेरी कंपनी का नाम है Nirmish System, जो IP Infrastructure Solution Provider है तो आज हम देखेंगे IPBX का Unboxing, जिसका Grand है Grandstream और इसका Model है UCM6204 जो चलिए देखते है UCM6204 पा Unboxing देखेंगे लेखते हैं, बॉक्स के अंदर रंगो क्या मिलता है यह है Guarante Disclaimer, यह है Broster, यह है HappyT Installation Guide यह है UCM6204 अगर देखते हैं, इसके अगरा हम दो क्या मिलता है तो इस मिलता है RJ45, लेंटेबर 1 मिटर का यह है आड़क्तर जो की UCM6204 को पावर देलेंगी काना दा है तो यह है UCM6204 को चलिए देखते हैं, इसके पैकेरिया में भी क्या-क्या मिलता है यह है QST Point, यह है SD Card, यह हम 32 GB तब का SD Card डाल सकते हैं जो की हमें CD INA की Call Details रेकोर्ड करने में या Call In Block को सेव करने में यूस होता है उसके बाद आता है Trial World का DC Adapter, जो की UCM6204 को पावर प्रॉइल करता है उसके बाद है Reset Button, जो की UCM6204 को रेसेट करने में हेल्प करता है उसके बाद है LAN और WAN Port, जो Gigabyte के हैं उसके बाद आता है Apex X-Pot, यहां दो दिये गया है उसके बाद है Apexo 4-Pot UCM6204 को इसी दिया ही Apexo 4-Pot, यहां हमको Apexo 4-Pot में से यहां यही लास्ट में Ground करने के लिए X-Screw, यहां से हम इसको Ground कर सकते हैं अगर हमको Ground नहीं मिलता है तो आपे देखते हैं हमको क्या मिलता है, यहां सब स्टेटर स्लाइट से और डिस्पले हैं, यहां से हम Basic Configuration चेक कर सकते हैं यानि कि इसमें हम IP स्टेक कर सकते हैं IP, LAN IP, WAN IP और इसका firmware कौन सा है वह भी देख सकते हैं तो फर्स्ट हमको यह लैंड वैं, USB और SD card के स्टेटर स्लाइज मिलती हैं उसके बाद FXS की यानि कि इस फ्रांड की हमको स्टेटर स्लाइज मिलती हैं उसके बाद हमको यहां 4Light FXO port की मिलती हैं तो इसमें 6204 पांचो यूजर सतथ सपोर्ट करता हैं और इसमें आप 75 concurrent call कर सकते हैं पीछे हमको यहां एक sticker मिलता है sticker में हमको इसका default password मिलता है और मिंचे फूलिंग के लिए fan दिया गया है और यह दो है वह हम इसको मांट करना के लिए यूज कर सकते हैं चलिए देखते हैं इसके features कि इसमें हम zero configuration का feature सुनता है यानि कि अगर हमारे डेटवर्ट में Grandstream का SIP phone यानि कि IP phone हो तो हम इसमें Grandstream में basic configuration कर लेते हैं तो Grandstream का IP phone अपने आप यहां से settings और configuration अडप्त कर लेता है तो हमको manually IP phone का configuration नहीं करना पड़ता जिसकी अगर से basic और बहुत अच्छा features तो इसका एक अच्छा teacher से IVR सपोर्ट करता है इसमें five level का IVR मिलता है यानि कि हम इसमें step by step five level तक हम IVR सेट कर सकते हैं यानि कि example देखते हैं तो हम किसी भी कंपनी में call करते हैं एक्जामल के जियों में call करते हैं तो पहले step में आता है November selection दूसरे step में आता है Department selection ऐसे हम five level तक इसमें configure कर सकते हैं IVR इसमें हमको call details की record भी रख सकते हैं यानि कि इसमें आने वाले incoming और outgoing calls और अगर network में ASIC internal call रहता है तो इसके भी हम lock रख सकते हैं यह UCM SRTP, TLS, HTTPS का protocol का use करता है तो इसकी वज़े से हमको strongest possible securities provide करता है यहरी वाइस कोई भी SIC video phone को support करता है जो video phone patch 264, 263 और 263 plus का codec का use करता है इस CRAMS TV UCM 6204 में हम 50 SIP account रख सकते हैं और इसके पीछे दिये गए 4 bot के ज़ेरे हम 4 PSTN live तक support करता है इसमें हमको 2 FXS gateway दिये गए हो इसके use हम analog conform को configure कर सकते हैं इसकी वज़े से यह भी अच्छा features है और इसमें हम 3G या 4G इसमें FCG को भी configure कर सकते हैं एक अप्लीकेशन ग्रांस्टेम की यूस हो थी है इसमें जिसका नाम है GSV इसकी वज़े से हम remotely incoming और outgoing call कर सकते हैं यह UCM 6204 इसको भी support करता है इसमें UCM 6204 में हमको 500 user तक no license की ज़रूरद नहीं पर दिये user configuration करके लिए दूसरे ब्रांड जैसे की Cisco और matrix है उसमें user configuration या user का setup परने के लिए license required होगा यह इसका बहुत अच्छा features है आपको कोई query या question हो तो हमको comment कीजिए अगर वीडियो पसंदा लाइक कीजिए subscribe कीजिए और अपने दूस्तों को subscribe करना मत बुलिए और नए वीडियो और नए devices का unboxing देखने के लिए well iPhone को दबाना मत बुलिए आपको कि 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 आपको कि कि झाल झाल